आज सब लोग देखना चाहेंगे कि मिट्टी का फ्रीज होता कैसा है बिजली बिना चलने वाला वर्ड का पहला फ्रीज है यह इसका डरने का नहीं है यह तूट जाएगा हम यसी प्रोड़क्ट बनाते है कि कम तूटे ज्यादा चले यह कोई मामूली इंसान नहीं है जिसको आप फ्रेम में देख रहे हैं यह मिट्टी का चेयर है मिट्टी का महराजा चेयर है यह टेवल है तो यह है सीटी बढ़ने वाला मिट्टी का कुकर मुझे लगा है खाना भी इसमें बहुत टेस्टी बनने वाला है आपको पहले में बेठाता हूँ मेरी खुर्सी पर आप बेठिये और मैं आपके पास खड़ा रहू तो मुझे अच्छा लगेगा कि आप जैसे बिहार से लोग आप जैसे हमारे मेमान यहां आया इसके अंदर पानी फिल्टर होके यह निचे के हिसे में आते है यह पानी उप पान्ता एक दम मजबूत चेर बन सकता है यह आपने कभी सोचा है आपने मिट्टी का मूर्ती देखा होगा बट फ्रिज नहीं देखा होगा क्या नाम है भाई जी आपका मेरा नाम मनसुक भाई प्रजापती है अच्छा मनसुक जी यह बताईए कि आप मिट्टी का इसे कम से कम 900 से ज्यादा प्रोड़क्त बना कि हमने वर्ल्ड रेकॉर्ड बनाया है आपने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है बहुत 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 बढ़े बड़े लोग आपको सम्मान दिये हैं सम्मानित किये हैं अवार्ड मिला है तो आप कब से यह काम कर रहा है जैसे त प्रदुसंड भी था तो पैपा ने यह सोचा था कि ये काम करने वाले को कोई साधि के लिए लड़की भी नहीं देते थे, तो पैपा ने सोचा कि ये काम मैं नहीं करूँगा क्योंकि मेरे पास एक़ी लोटा बेटा है, मतलब मैं वह्ला अकीला लड़का तो यह कला लुपत हो जाएगी, लेकिन मैं यह नहीं चाहता हूं कि यह कुमहार काम लुपत हो, मैं यह कारीगी बंध हो, तो मैं ने एक जगह से 30,000 रुपिया लेके यह मेरा काम की, मैंने फिर से सुरुवात की थी, मेरे दिमाग से मैंने टेकनलोजी बसाई, जगा लिया, और सभी मशीन यहीं बना दिया कि मिट्टी गुनने का इलेट्रिक चाक मिट्टी का पावडर करने का और एक भी तरह के प्रदुसर्ण नहों कम मेहनत हो जैसे के कुमहार काम होता है तो मटका को टिप टिप के बनाना पड़ता है तो भी अच्छी टेक्नोलोजी एक सेम डिज में ऐसे ही नहीं बन गया डेड़ लाग तक मैंने तवा तोड़ दिया और दो साल तक इसके पिछे काम करना पड़ा नहीं नहीं टेक्नोलोजी सोचना पड़ा उसी तरह मैंने फ्रीज बनाया फ्रीज में भी मैंने पांच साल तक मेहनत की और 19 लाग का मेरे उपर कर्ज हो और रहने के लिए मकान नहीं बचा खाने के लिए पैसा नहीं बचा मैं अप डाउन अप डाउन करता रहा हूं और जो आज हम खाना भूल गए है हम स्वाद भूल गए है यह टेस्ट को वापस लाने के लिए मैंने मिट्टी का सीटी बजने वाला कूकर भी बनाया है और य इवन के अंदर एक भी चीज ऐसी नहो कि जैसे कि प्लास्टिक हटा हो हम बोलते हैं लेकिन हटाते नहीं है प्लास्टिक की बोटल में हम पानी पीते हैं प्लास्टिक हेल्थ के लिए बहुत ही नुक्सान कारक है हम समझते हैं कि यह प्लास्टिक हेल्थ के लिए अच्छा नह है लेकिन ये अलकलाइन मतलब जो पानी में मिन्रेल कुस्स है मिले। वो ही सपना है मेरा मेरा वो काम है कि सिर्फ लोगों को अच्छा खाना मिले लोगों को अच्छा पानी मिले लोगों के स्वास्त अच्छी रहे और हमारे जैसे कुमार को जो काम छोडने लग गए थे वो काम को मैंने वापस लाने के लिए ये टेकनोलोजी के साथ लाने के लि यह चालिस साल से काम कर रहा हूँ, कम से कम दस हजार परिवार को यह फिर से मैंने जिवन्त करके मैं वापस लाया हूँ और आज मेरे पास तीन सो से चार सो बहने काम कर रहे हैं मैं सिखाता हूँ, ट्रेनिंग देता हूँ, मैं ट्रेनर हूँ जैसे के विश्व कर्मा योजना बनाई मोजी साब ने सरकार ने तो इसका जो सलाकार समीती में मुझे रखा था कि आप कुमारे मनसुक, तो आप आईए और आगे बढ़ाईए जैसे के कौन बनेगा करोड़ पती है, तो इसमें भी मुझे एक डाइरेक्ली कर्मविर के रुक में मुझे बुलाया गया था अच्छे एक बात बताईए अभी कितना शोरूम है, एक तो बहुत बढ़िया शोरूम में हम अभी है, कितना शोरूम ऐसा है आपका? जैसे के हमारे सोरूम में आये है, पूरा भारत में और आउट ओप कंट्री में 220 से आसपास हमारा सोरूम है प्रस्टनली मेरा ही नहीं बोल रहा हूं, लेकिन ये डिस्टूबिटर, डिलर्शीप, इसी तरह से हमारा 220 सोरूम, इंडिया में 210 है और आउट ओप कंट्री में 10 है, मतलब 220 है सोचने वाली बात है, 10 फेल कर गया है, लेकिन बहुत लोग बहुत तरीके की बात करने लगे, इनके पिता जी भी सोचे कि भाई मेरा बेटा अगर कुमार का काम करेगा, तो भाई शादी कौन करेगा, मतलब ये मांसिक्ता बहुत पुराना थी, लेकिन सोचे ये उस वक्त युवा थे और धीरे-धीरे इसको डेवलप किये, और आज ऐसा टेकनलोजी बना दियें कि बड़े-बड़े लोग इनको अपने बड़े-बड़े शो में बुला करके सम्मानित किये हैं, बताइए अभी पूरे देश में 220 शोरू में है, जिसमें डीलर भी हो गया, बहुत दिस्टिब्यूटर भी हो गया, और आज इनका जो नाम है वो चारो तरफ फैला हुआ है, भाई जी हमको फ्रिज दिखाए जो आपने अपनी महनस से बनाया है, और आज सब लोग देखना चाहेंगे कि मिट्टी का फ्रिज होता कैसा है, जैसे के ये फ्रिज है, फ्रिज के वाला वर्ड का पहला फ्रिज है ये, ये मिट्टी कुल रेफ्रिज है, यानि कि बिजली नहीं लगेगा, मिट्टी के फ्रिज में, आप इसका डर ने का नहीं है, ये तूट जाएगा, हम यसी प्रोड़क्ट बनाते हैं, कि कम तूटे ज्यादा चले, और हेल्थ और परिय ये निचे के हिसे में आते हैं, ये पानी उपर से पानी गिर के, ये एकवागाड है, मिट्टी का यसी यसी, पानी को फिल्टर करने के लिए आपने ये मिट्टी का एकवागाड बना दिया, उसी तरह से इधर आप आईए, तो ये है सीटी बढ़ने वाला मिट्टी का कुक जो हम परमपरा भूल गए थे के मिट्टी के बरतन के अंदर खाने के बाद हमारी जो हैल्थ होती थी वह इतनी अच्छी थी जैसे कि आज मेरी आख में नंबर है ऐसा समझो चस्मा पेना है लेकिन पहले के जमाने में 42 यह के बाद ही चस्मा आते थे आज के जमाने में हम खान एलुमिनियुम च्टील का यह दूसरे बर्तन के अंदर खाना पकाते है तो इसका टेस्ट चला जाता है तो इसके अंदर हन्डेट परसंट हमें जो तत्व चाहिए वह तत्व मिलते है क्योंके मिटी हमारी मां है यह कूकर में CT भी लगता है है यह रहा CT भी है rubber ring है दोनों है 921 प्रोड़क्ट बना के हमने वर्ड रेकोड बनाया है लेकिन कोई की कोपी करके नहीं बनाया है हमने खूद नहीं सोचा है इसलिए तो राश्टरपते अब्दूल कलाम साब ने मुझे साइन्टिस्ट का विरुद दिया जैसे के व्यतनाम देश ने हमें डोक्टर की पद पढ़ाये जाता है दिली में अंग्रेजी कख़ा की आठवी कख़ा की दूसरा सेशन मेरे बारे में पढ़ाये जाता है अमेरीका के हावर्ड और wij dimin के अंदर के स्टेडि मेरे बारे में पढ़ाए जाती है कलका ता के अंदर देखो एक हल्प ऐस हल्प येम मतलब मिटी से जूड़ी सिक्षा करके एक बहुत बड़ी स्कूल बनी है जिसमें एक हजार लड़किया मतलब बच्चिया पढ़ रही है फर्स स्टांडर से लेके 10 स्टांडर तक इसमें पूरे पहले से लेके 10 तक मेरे बारे में पढ़ाया जाता है तो यह मुझे यह खुसी है कि देश में नहीं विदेशों में भी हमारे बारे में बहुत जापान में और दूसरे जगह पे मेरे बारे में पढ़ाया जाता है यह कोई मामुली इंसान नहीं है जिसको आप फ्रेम में देख रहे हैं आप सोचिए 10 दिन पहले राष्ट पती द्रौपदी मुर्मुजी से भी मिलकर य और फ्रिज का निर्मान तॉ इंहीं का नाव सब्सक्राशा को इसनिशता करना मुर्सकर प्रतूर परकान में ठीम हमारे bibi है पांच लाख मुझे रासी दिया था अच्छा उस समय पहला नाम क्या अनाउंस किया गया था उसने बोला था कि दो लाख रुपीज केस प्राइज और ये मिट्टी का फ्रीज बनाने वाले मनसुख भाई प्रजापती को दो लाख की रोकड रकम से पुरसकार दिया जाएगा तो मेरे नाम हुआ मुझे बुलाया गया लेकिन मेरे घर में प्रसंग होने की वज़े से मैं हाजिर नहीं रह सका तो उसने मुझे बाद में ये पैसा अलावा तीन लाख ओर डालके पांच लाख मुझे अक्षे कुमार ने दे दिया है हम गुजरात में हैं और यहाँ पे अपनी परंपरा को लोग बहुत मानते हैं यहाँ पे लोग धरम को बहुत मानते हैं अपना जो धरम है धार्मी के लोग बहुत होते हैं यह लोग पूजा पार्टी लोग बहुत करते हैं और आज यह इन सारी चीजों को इसलिए बना रह कि अपने परंपरा को ले करके चल रहा है। बहुत लोग ऐसे होते हैं जो पीड़े चूरते जा रहे हैं लेकिन ये सब गज्रात के भाई अपने परंपरा को बहुत महत्वुत स्क्राइब ये बहुत बड़ी बात है फोटो को संदेश निउस पेपर में दिया हेडिंग में लिखा था कि गरीबों का फ्रीज टूट गया सही में तो मेरा मटका टूटा था तो मेरे दिमाग में आइडिया आया कि चलो मैं तो कुमार हूँ उसने जो लिखा है तो मैं प्रूब करके क्यों नहीं बताओ तो मैं ने ये मिट्टी का फ्रीज बना दिया तो ये आप जैसे रिपोटर के माद्यम से हूमें नई नई दिसा मिलतی है नई नई टेकनॉलोजी मिलती है नई नई और भी हमें हिम्मत नहीं हारते क्योंकि आपने हमें आगे ले जाने का सपना पूरा किया है मैं तो मैं कला का रहूं तो मेरी कला तो है लेकिन कला को बाहर ले जाने वाले हिरों को ढूंडने वाले कि एक अंकर मेंसे हीरा कौन है वो तो आप ही है आपकी वजह से हम आगे हैं हम कुछ नहीं है हम तो एक कारिगर है चोटा सा जो हमने इसी प्रोड़क्छ और हमारी कला को हम जीवन्त रखना चाहते है यही मेरा सपना है और जीवन्त रखने नहीं में ये मेरा एक लक्ष है कि मैं एक लाख लोगों को ये 2025 में में पूरा करके ये काम को में फिर से वापस लाना चाहता हूँ एक लाख लोग ये काम पर वापस आए बस यही मेरा तमन्ना है मतलब आप चाहते हैं कि आपकी जो परंपरा है वो चलता रहे है रुकना नहीं चाहिए और सरकार भी यही चाहती है कि अपना काम है हमारी जो कला है गांधी जी का भी यही सपना था कि हमारी देश की चीज है हमारे देश में ही बिखना चाहिए हम बाहर से क्यों लाए अभी मैं आपको एक टेकनॉलोजी बताऊंगा कि मैंने एक अखंड दिया का निर्मान किया है कि सिर्फ उपर के हिसे में ओल भरो ओल वो भर के मैं आपको अखंड दिया पहले बता देता हूं बाद में जी बिल्कुल, आप अपनी चीज़ों को दिखाएं, क्योंकि हमारे दर्शक देखना चाहते हैं कि यह भाई ने जो कमाल किया है, यह बहुत सारी चीज़े हैं, जो इन्होंने बहुत अलग बनाया है जैसे कि यह अखंड दिया है, अखंड दिया की विवस्ता यह है कि इसके अंदर ओइल भरने का, ओइल भरके आप उल्टा कर दो, इसके अंदर रख दो, तो क्या होता है मालूमें, यह ओइल यहां से जब आप दिया जलाएंगे, तो ही ओइल टपकेगा, वरना ओइल तो इसमें यह आधा जो दिपक है आधा ही भरेंगे और प्लो कभी नहीं होगा तो यह दिपक की एक नई टेकनलोजी है और दूसरी बात यह है कि इसको हम उल्टा करने तो भगवान का दूप भी हो जाते हैं और सीधा कर दो तो हम इसके ओपर यह रख के जैसे कि मैं आपको कैसे दिमाग में लाते हो क्योंकि हर जगा यह नहीं मिलता है यह पूरा इंडिया में नहीं होता है लेकिन मेरा यह मानना है कि मैं जैसे आपको बता हूँ जैसे कि यह हमने ओल भर दिया आप समझो ओल समझ के मैं दिखाता हूं कि ओल भर दिया है और इसको क्या करेंगे हम यह रख दिया, तो यह क्या रख दिया, लेकिन यह और फ्लो कभी नहीं होगा, अच्छा, इस टाइप से दिया जलता रहे, यह बंद हो गया, देखा आपने, अपने आप बंद हो गया, अभी आप दिपक जलाएंगे, तो ही यह टपकेगा, वरना नहीं टपकेगा, यह कभी और फ्लो यह नहीं जाएगा, इसको मैं फिर से जीवन्त किया है, यह योगी सरकार ने 2021 में वर्ड रेकोर्ड बनाया था यह सा 9 लाख दिपक जलाने के लिए कितना आजमी की जरुत पड़ी होगी, यह सा 9 लाख दिपक जलाने में, तो हमने सोचा कि हम ऐसा ही अखंड दिय बना दे, एक बार जलाया, तो यह 24 गंटे तक यह दिपक जलता रहे, आपको लोग सपोर्ट बहुत किये हैं, मुझे लगता है, मैंने, मुझे भी सपोर्ट मिला है, सरकार का भी सपोर्ट मिला है, यह जहां हम खड़े है, वो सरकार ने ही हमें जमीन दिया है, लेकिन टोकन और आप आगे बढ़ो, और लोगों को ट्रेनिंग देते रहो, सिखाते रहो, एक चीज़ हमको बहुत अच्छा लगता है, कि गुजरात हमारा आना जाना हमेशा होता है, और यहां पे सरकार जो होती है, मतलब बिजनस मैन को और जो नया कुछ काम कर रहे हैं, उनको बहुत सपोर्ट करती है, यह चीज़ हम मानते हैं, क्योंकि बिजनस मैन यहां पे बहुत आगे बढ़ रहा है, हमारे यहां ऐसा बिलकुल भी नहीं होता, हमारे यहां बिजनस मैन को बड़े जो आगे बढ़ने वाले लोगों को सपोर्ट नहीं मिलता है, यहां काम करने वाले को ब बेंक वाले से उसको बोला के मनसुख भाई करके कोई लोग है वो क्या कर रहे तो यह बोलते ही मिटी का फ्रीज जैसा बनाते हैं तो उसने जवर जस्ती मुझे नहीं चाहिए थी तो भी अच्छा काम कर रहे तो अपके देश के लिए और क्या कर सकते हैं और ऐसे लोग आगे बढ़ेंगे नहीं तो क्या इतने लोग यहाँ पर सपोर्ट करें देखे चेर हम दिखाएंगे थोड़ा सा यह सब तो मिटी का बरतन है और जैसे कॉप हो गया यहाँ पे गलास हो गया मिट्टी का चेर है मिट्टी का महराजा चेर है यह टेवल है भाई जी यह सारा मिट्टी का है इतना मजबूर हाँ यहाँ देखो यह मिट्टी का खुरसी टेवल में इसलिए बनाया है कि हमारे यहाँ जो कस्टमर होता है वो हमारे लिए भगवान होता है आप भी हमारे लिए एक मेहमान है बगवान है तो आपकी वज़े से ये हमारी खुर्सी अच्छी लगती है हम बेठते हैं कि और कोई नहीं बेठते नहीं है लोग तो ये खुर्सी की सोभा अच्छी नहीं है तो मैं अभी बेचता हूँ आपके पास बात बताई इतना मजबूत चेर कैसे बनाए मिट्टी का चेर इतना मजबूत हम पहली बार देख रहे हैं तो आठ गैलेरी के रूप के आठ गैलेरी समझ के इसके उपर बेट के फोटो वीडियो लेते हैं पूरा मिट्टी का है, शिर्फ यह लोहे का स्टेंड और जहाँ विल लगा है, वो तीन जगाई सिर्फ लोहे की हिए, बाकी सब मिट्टी का ही है, उसी तरह से मेरी मेहीने जर्नी भी बताई है, कि देखो यह क्या क्या मेहीने बताया है, आपको मैं लाइव बताता हूँ, साथ सालili तब मेरी ममी के साथ में घर से और यह मिट्ला के घर से oùбर बनाने के भाद Bonjour से इसकों पाउडर करते थे पाउडर बनाने के बाद यह थोड़ा है थोड़ा से हंफौ रम्न करते थे बाद में हमने क्या मे क्या यह यह पेर से संब खुनते ने यह मिट्टि को मेरी ही पिक्चर बतायी है मैंने छोटा चा तब मेने फोटोग्राफ लिया था वो ही पिक्चर है एक पेर्ष से हम खुनते करते थे जो आप देख रहे हैं यहां मेरा पपा यह मटका को टिप के बढ़ा करते हैं टिप के बढ़ा करके यहां सुकाते थे सुकाने के बाद यह किलन में हम जलाते थे जलाने के बाद हम मटका को बाहर रखके जैसे के हमारे सोरूम में हमने रंग रोगान करते थे वही तर लगा हुआ ट्वेंटी सिक्स पर ये चालिस बाइसी का सोरूम है लेकिन ये टाइस जो लगाई ये टाइस के माध्यम से ये ये ठंडक और वापस आ रही है तो हमें ज्यादा गर्मी भी नहीं होती है और ये सभी हमने बताया है ये बहुत अलग है बहुत अच्छा है ये ट्रेनिंग दे सकते है तो इसको घर पे ऐसा ऐसा छोटे-छोटे मोती बनाने का हम बोल रहे है इसमें छेद करके ये ब्रेसलेट बनाओ क्यूंकि आज कल हम बच्चे को ज्यादा ट्रेनिंग देना चाहते है हर स्कुल में मेरे बारे में क्यूं पढ़ाय जाता है कि मैं ज् किटल में पेंटिंग करे और पानी पीने का ग्लास में पेंटिंग करे उसी तरह से देखो आप स्टाइल से टाइल्स में भी पेंटिंग करके हमने अलग-अलग टाइस बनाया है ये साबून है ये अगर बत्ती है ये सब भी मिट्टी का है ये हमने क्या क्या है गाई का गो इसकी गोबर की वेलिव गना सकते हैं और haunted कि नख अगे Greek में यहां बेश पांसों रुक्रा कि एक किलो गोबर का तो हम जादा घ्रमी क्यों आए दे उसको बाहर जाने के जरूत क्या पड़ेगी दोस्तों लोग एक इनाम के लिए तरस्ते हैं लेकिन मेरे बगल में जो सक्स है जिन्होंने अपनी पूरी स्टोरी बताई आपको कैसा लगा हमारा स्टोरी इनका स्टोरी हमने जो चीजे आपको बताई भाई मिट्टी की चीजों को यूज करें यह हमने बताया बाकी में यो शेयर की जिए